वा लाइब हो गया अच्छा थोड़ी देर में आपको आवाज जाएगी आप कंफर्म करके एक बार कॉमेंट सेक्षन में लिख दीजिएगा कि आप लोगों को लाइब जा रहा है जो मैं इमेज दिखा रहा हूं वो दिख रही है स्क्रिन पे मैं दिख रहा हूं और आवाज जा रही है अगर इतना हो जाए तो ठीक है कापी दिनों बाद मुलाकात हो रही है हमारे लाइब में आए हमारे साथ सबसे पहले क्वेश्चन के साथ आए है प्रकाश, स्वर्ष, सिमरंजीत, अमै, अक्षय, किरन, सागर, बिदिश्या और अमिजैसवाल तो चलिए कांत में कोई खास बड़ा चैप्टर नहीं है लेकिन अगर आप इसको पढ़ने जाते हैं तो कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि यह audit क्या होता है, maintenance क्या होता है, state का करता है, controller क्या होता है, यह चल क्या रहा है तो यह सारे doubt को कदम करेंगे और समझेंगे क्योंकि सीधे सी आपको आज रात में बार बजे के बाद आपके मेरे टेलिग्राम वाला चैनल अभीनों सेंग ऑफिसल उस पर मिल जागा, थोड़ा सा और मोडिफाई करूंगा, इस्जू एड करूंगा और फिर पोस्ट कर दूंगा, तो आपको रात के बार बजे के बाद मिल जागा, कभ कि इंडिया के फर्स सीजी बने, यह जी के का क्विस्चन है, यूपिसे के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप सर्च करके बताईए मुझे, ठीक, सबको आ रहे आवाज, गुड, दूसरा पॉइंट आपने देखा हो कि लश्मिकंत के शुरुवात में लिखा रहा थ आते हैं, या आपके कभी फ्रेंट्स भी हो सकते हैं, भाई इतना खर्च मत करो, सीजी को बोलते तो हैं गार्जियोन आप दे पबलिक पर्स, लेकिन सीजी का रोल थोड़ा अलग है, यह खर्च होने के पहले चीज़े नहीं देखता, जब एक बार खर्च हो जाता तो उसक मौटम है, ठीक है, कहने को यह गार्जियोन आप दे पबलिक पर्स है, आप लोगने बताया कॉमेंट सेक्शन में, बिलकुल, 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 नरहरी जी जी थे, गुड, तो चलिए, सबसे पहले सीजी की इम्पॉर्टेंस कैसे पता चलती है, कि कॉंस्टिट Can you underestimate, sorry, can you estimate the depth of it, when Ambedkar is saying that CAG is the most important office under the Constitution, See, this is not calling it under the government of India or under the state government, under the constitution, that means कि we are comparing only with the constitutional bodies, so, इसके अलावा और कौं तीन से होते हैं constitutional body जो बहुत important माने चाते हैं एक हो जाएगा आपका election commission एक हो जाएगा UPSC एक खुद का supreme court है और फिर CAG है उसमें हम बिटकर ने बोला कि यह तो भाई most important है ठीक अब CAG के लिए हमें सीधे सीधे यहाँ पर पहले article देखना पड़ेगा तभी हम किसी चीज को समझेंगे इस particular part जो constitution है उसमें चले जाएगे जब आप chapter 5 को खोलेंगे तो आपको heading सीधे सीधे मिलेगी dedicated chapter है Comptroller and Auditor General of India पे इनके लिए article है जो commonly आपके state PSC बगर में पूस देते हैं कि CAG से related कौन सा article है तो 148 आप याद रखें 148 article है प्लीज स्टाट प्लेशे इन न्यूज अरे परकाश रुको कि नहीं तो मैं spam करके CCA से भी निकाल दूँगा यहां से भी निकाल दूँगा मुझे पता है ना कब क्या करना है आप चिंता मत करो 148 हो सकता है यहां से question आजा है और जो मांग रहा है उस वहां से एक भी निया Comptroller and Auditor General of India CAG इसका first clause पहले देखेंगे second clause is not important 148 का सबसे पहले first clause देखेंगे The constitution only says कि there shall be a CAG of India who shall be appointed by the president by warrant under his hand and seal तो जिन लोगों को पहले नहीं पता है लोग पूछते हैं कि warrant under his hand and seal क्या होता है और normal appointment क्या होता है जब president खुद से paper पे sign करेंगे कि CAG जो है वोई विनोधरा होंगे या किसी और को बोला नरहरी जी होंगे खुद से जब sign किया, खुद से जब उनका stamp लग गया नीचे तो उसको बोते warrant under hand and seal जब यह function किसी को delegate कर देंगे किसी officer को तो वो warrant under his hand and seal होगा नहीं होगा, आपके गर जो later आता है कई बार PMO वगरे से होता है तो खुद sign नहीं करते officer appointed होता है जो president का खुद का sign हो जाए खुद के हाथ से तो warrant under his hand and seal होगा यह बस बताता है यह particular position आपकी जो है official की या Supreme Court की Chief Justice की जिसकी भी बोले गवर्नर की तो यह जो आपकी position है यह बहुत higher rank की position है आपकी importance बहुत ज़्यादा है आप president से directly connected हो इसलिए यह याद रखेगा warrant under his hand and seal लेकिन देखके खुश मत होगा situation इतनी भी ideal नहीं है C.A.G. का काम बहुत important है लेकिन freedom इतनी भी ज़्याद है नहीं है जितना आप आप सोच लोंगे भाई warrant under his hand and seal शुरू हो गया गवर्नर का भी है warrant under his hand and seal बट गवर्नर इस on the pleasure of the president anytime गवर्नर को रिमूग कर सकते है though not in the case of C.A.G C.A.G. once appointed is not on the pleasure of the president वो अपना term complete करेंगा आप नहीं रोख सकते है हाँ आप impeachment कर दीजे दूसरी बात shall only be removed from office in like manner and on the grounds as the judge of the supreme court तो C.A.G. can be removed from the office it is written in the constitution separate provision is not given simply said that कि जैसे आप judge of the supreme court को हटाते है उसी तरह से आप C.A.G. को हटा सकते है that means कि judge of the supreme court, high court वो भी तो बराबर होते है क्योंकि उन दोनों को भी हटाने का तरीका सेम होता है तो हम कह सकते हैं कि high court और supreme court के judges की जो removal की process है वही removal की process C.A.G. के case में भी follow होती है और judges की removal की process क्या है अगर आपको किसी judge का removal करवाना है तो अगर आप इसके लिए proposal ला रहे है राजिस सभा में तो 50 member का sign चाहिए और अगर लोग सभा में रहा रहे है तो बड़ी चीज़ है, लोग सभा में ज्यादा numbers है तो 100 member का sign चाहिए इतने member का sign करवा क्या apply है जो grounds होते हैं वो होता है proven misbehavior और incapacity दो ground mentioned है only proven misbehavior और दूसरा क्या है incapacity यह जो proven misbehavior उसमें corruption वगर की चीज़ें डाल लीजी आप आराम से incapacity मतलब कोई भी mental या physical infirmity है जिससे कि अपना रोल पूरा नहीं कर सकते है वो गलत है उस पद के लिए तो फिर उस case में भी इसको टेकनिकली हम लोग impeachment नहीं करते है impeachment is only used for the president उसके बाद क्या होता है उसके बाद investigation चलती है जिस house में यह accept हुआ उसके बाद जो chairman यह presiding officer depending on the look सभा और राजे सभा that person will accept it और reject it जैसे वेंक कही है नाडू ने थोड़े दिनों पहले जो है reject कर दिया था वो proposal जब कि congress के 50 लोग जो मिलजुल के राजसभा में proposal लेकर आये थे लेकि reject कर दिया तो reject और accept after that there will be investigation investigation के लिए committee बनती है उसके बाद फिर जो है अगर committee ने बोल दिया कि हाँ proven misbehavior या incapacity है तब फिर removal के लिए आपको वाँ पर special majority चाहिए जो constitutional amendment के लिए चाहिए होती है two-third of the present and voting and overall जितना membership है उसका majority that means कि 50% plus one इतना कुछ करेंगे तब जाके आप supreme court के judges को या फिर CAG को हटा सकते हैं very good ground आप हटाना तो आसान नहीं है warrant under his hand and seal तो है एक बार sign करके बना दिया तो pleasure of the president नहीं है कि governor के जैसे जब मंतब हटा देंगे तो इतनी हमें understanding हो गए now every person appointed to be the CAG of India before he enters upon his office make and subscribe before the president और any person appointed by that president oath और affirmation जिन लोगों को नहीं पता है oath और affirmation oath में हम लोग धार्मिक कसम काते हैं affirmation में हम लोग atheistic कसम काते हैं कि भई हम भगवान में बिलीब नहीं करते हैं हम ऐसे जो है कि इससे वादा कर रहे हैं according to the form set out for that purpose in the third schedule तो जब आप third schedule को देखेंगे तो आपको यहाँ पे ऐसा कुछ जो है वादा कसम मिलेगा पढ़ने किसको जुरत नहीं है आगे बढ़ते हैं now come to the clause number 3 ओके नहीं इस बीजिबल आइधिंग अभी आ रहे हैं हाँ खेर कुछ खास लिखा भी नहीं है जो बोले होई लिखा तो चलिए अब हम जो है इनके हाँ थर्ड क्लास पे देख रहे हैं आर्टिकल 148 कहीं वी आर गोइंग टो सी थर्ड क्लास आ रहे है न हाइलाइटर अब आया क्या अच्छा मूब्मेंट से होगा फिर चला गया तो बीच में अब आया आएगा ठीक है थर्ड क्लास the salary and other conditions what are the other conditions कितना tenure होगा एक बार बन गया तो कितना term रहेगा उनका 6 साल के लिए रहेंगे कि 5 साल के लिए रहेंगे ये सारी चीज़े जो है salary and other conditions of service कही जाएंगी of the CAG shall be as such as may be determined by the parliament by law that means कि constitution does not fix the term of the CAG right does constitution fix the term of the supreme court judges yes it does करता है बताता है 6 साल retiring age इतनी होगी ये लिखा हुआ constitution में CAG के लिए ये चीज़ लिखी हुई नहीं है CAG के लिए constitution में इतना लिखा हुआ है कि कितने साल तक रहेंगे office में क्या retirement age होगी ये अब आप जो है law बना के कर लिजेगा हम जो है ठक गे हम जा रहे है सोने तो सोने चलेगे drafting committee के लिए और बोला की आप law बना के decide कर लेना कि CAG को office में कितने time बैठाना है और किस age में retirement करना है तो law बनाई जाएगी आगी चिंता मत करिये as may be determined by parliament by law and until they are so determined shall be specified in the second schedule जब तक आप नहीं बना के second schedule follow कर लेना वहाँ पर हमने listing बनाई है जब बना लेना तो apply कर लेना तो आप law बनाई है appointment करिये एक बार आपने appointment कर ले तो यह नहीं बोलेंगे कि तुम्हारे चार्म था 6 साल का अब हमने तुम्हारे जो है scams सारे निकाल दिये तो अब हम 3 साल में तुमको टाटा बाय बाय कर देंगे हम law change कर रहे है नहीं law change करके भी amendment करके भी आप एक बार जितना आपने term promise कर दिया आप उसको reduce नहीं कर सकते just to ensure the independence of the CAG so that it does not fear the executive or the legislature and does his work with the honesty and integrity क्योंकि finally guardian of the public purse ठीक सब तो पैसों का game है यहीं पर जब बात हो गई कि इसके लिए parliament law बनाएगा तो क्या parliament ने law बनाया term के लिए बिल्कुल बनाया parliament पीछे कैसे रहेगा parliament ने इसके लिए law जो बनाया है उस law को कहते हैं हम लोग DPC Act DPC Act का मतलब क्या है CAG duties for D powers for P and conditions for C so CAG duties, powers and conditions of service act यह act आय था 1971 में इसमें एक बार amendment हुई है 1976 में लेकिन amendment अभी नहीं बताऊँगा amendment थोड़ी दर बात बताऊँगा तब ज़्यादा अच्छा लगेगा तो act कब है 1971 में amendment कब हुई 1976 में और क्या age fix की गई है just like supreme court judges सारी चीज़ें दी गई है कि जब भई impeachment का process भी वही है तो सारा चीज़ वही कर दो न 65 की age रहेगी 6 साल का रहेगा इसमें से जो जो है पहले हो जाए तो आप 65 साल के होगे तो यह नहीं बूलेंगे कि नहीं हमारा तो 6 साल बाकी हमने एक ही पूरा की हम तो 70 में retire होंगे यह सब नहीं चलेगा whichever is earlier you will retire 65-6 ठीक UPSC के लिए यह term है retirement age जो है constitution में लिखे हुई है supreme court के लिए constitution में लिखे हुई है judges के लिए CAG के लिए नहीं लिखे हुई है तो एक तो भेदवाव यहीं पे होगा आपने बोला कि most important constitutional body है यह आपके चार में ऐसे एक pillar है यह बाकी सब को तो आप दे रहो बड़ी बड़ी चीज है और यहाँ पे CAG के साथ आप जो है discrimination कर रहो उसके लिए बोल रहो law बना के देख लेना DPC Act बट खर कोई बत नहीं parliamentarians ने law बनाया है यहाँ तो आपको यह समझ में है कि removal का एक process है तो he does not hold his office till the pleasure of the president though he is appointed by the president और appointed by the president भी बहुत गलत तरीका है आप NHRC देख लिजिए CBC देख लिजिए CIC देख लिजिए सारे की appointment में a committee involved होती है and more often than not उसमें opposition का भी leader involved होता है लेकिन CAG के appointment में ऐसा कुछ नहीं है simply cabinet recommend करती है president को president sign करते है और CAG आ जाते है तो दूसरी problem दिमाग में यहीं से आ जाए कि CAG के appointment completely government अपनी मर्जी से करती है removal में हालत खराब हो जाती है यही गलती जो है Congress ने किया था बिनोधराय को appoint करके जब सारा जो scam का एक एक करके list आने लगा था appointment तो कर दिया government ने अपनी मर्जी से कि हमारा साथ देंगे लेकिन जब वो एक एक का scam करके निकालने लगे तो हटाने का कोई तरीका नहीं था क्योंकि उसके लिए brute majority चाहिए special majority चाहिए उतनी Congress के पास थी नहीं और करें भी तो क्या वो भी तो public में आ जाते ही सारी views CAG को तो कामी यही है postmortem करके जनता के बीच में पताना है कि ये देखो कितना बड़ा scam हो गया और उसके बाद उसके बाद उसके किताब लिग दीजी और फिर उसके बाद आप popular हो जाएगा फिर जब job में भी जाएगा तो आपकी popularity आपका साथ देगी always get famous चुपा चुपा काम करेंगे तो कोई जानेगा भी नहीं वो अलग बात है कि अगर famous होके आप कुछ गलत करते हैं तो फिर double famous हो जाएगे तो फिर मुझे दोस मत दीजिएगा चौते क्लास देख लेते हैं अचा अभी आ रहा है ना सब कुछ एक बार confirmation ज़रूरी है क्यों सर रिमूबल में ही क्या होगा थोड़ा explain करें रिमूबल में तो पूरा बता दिया process रिमूबल का मैंने एकदम judiciary जैसा judiciary भी पढ़ाया हुआ है ऐसे ना पूछो या 4th clause The CAG shall not be eligible for further office either under the government of India or under the government of any state after he has ceased to hold his office so let's not get confused it's simply saying that कि आप government की सरकारी नौकरी नी कर सकते है चाय तो state में या union में election लड़िये कोई दिक्कत निया वो सरकारी नौकरी नी होती party join करिये कोई दिक्कत निया किताब लिखिये royalty कमाई हमें कोई दिक्कत निया private नौकरी करिये कोई दिक्कत निया but you will not be eligible for further office under the government of India or under the government of any state क्योंकि अगर आपको कल को government बोल दे कि हम तुमें बहुत बड़ा post दे देंगे और आपने ये लालच में government के सारे report positive बना दिये कि बहुत अच्छा काम किया है एक रुपए में 50 रुपए का काम किया क्या सरकार है जनता खुस होके वोट दे देगी क्या सरकार है तो इसलिए ये रोका गया है कि एक बार आप CAG बन गया है तो retirement के बाद चाहे जब भी आप सरकारी नौकरी तो नहीं कर सकते but bank board bureau आया था bank board bureau क्या करता था recently बना था कुछ सालों पहले Modi government के टाइम पे और bank board bureau क्या करता था एक recommendation के list देता था कि in public sector bank में ये chairman बनेंगे ये MD बनेंगे और UPS ने प्रेलिम से में ये question direct पूछ लिया था ठीक है कि bank board bureau क्या करता बहुत easy question था but finally appointment जो होती cabinet committee करेगी लेकिन bank board bureau जो है recommend करता था तो ये bank board bureau जो first time बना तो उसके chairman कौन बनें उसके chairman बनेंगे बिनोधराए और यहीं पे issue आ गया क्यों कि बिनोधराए ने ही पिछला जो UPA2 का government था जो कि 2014 तक चली थी उसमें बहुत सारे scam बताये थे 2G हुआ, coal हुआ, बहुत तरह क्या scam अगर बताये थे और उस सरकार का गिरने का एक बहुत बड़ा ये कारण था कि उसके बहुत बोर्ड ब्यूरो का चेर्मेन तो लोगों ने case करते हैं, Supreme Court में चलेगा तो government ने अपने आपको defend कैसे किया government ने बोला कि ये advisory role है कोई हम जो है government job नहीं दे government ने बोला कि ये advisory role है छोटा सा part time role है कोई permanent job नहीं है कोई office of profit नहीं है तो फिर case ज्यादा चलने की जोरत भी नहीं होई क्योंकि फिर एक नए इंसान पॉइंट हो गया और ये जो है काम खतम हो गया but ideally it had never happened तो it happened for the first time बैंक बोर्ड बीरो के chairman ने एक पिछले CAG का but otherwise ऐसे constitution में लिखा हुआ है कि you will not be eligible for any further office under the government of India or any state government now चार क्लाज अपने पढ़ लिया चार क्लाज में अब थक गया आपको पानी पी ने की छाओने लिए अब थक गया आगे पढ़े पाचवा और मजा आएगा subject to the provision of this constitution of any law made by the parliament the conditions of service of person serving in the Indian audit and account department and the administrative power of the comptroller general of India shall be as such may be prescribed by rules made by the president after consultation with the CAG कहने का ये मतलब है कि government का एक department है Indian audit and accounts department Indian audit and account department Indian audit and account services आपने सुना है UPC के form में post में देख लिज़ेगा लिस्ट में रहता है यही से recruitment होती UPC से तो Indian audit and account services जो है IAAS करके तो उसका जो department है उसमें जब भी किसी की बहाली होगी उसके जो administrative power होंगे क्या होंगे नहीं होंगे यह सारी बात है आप देख रहे है conditions of person serving in Indian audit and accounts department और administrative power of the CAG regarding this audit and accounts department this will be determined by the president but only after consultation with the CAG तो यह CAG का role होगा कि नहीं हो CAG बताएंगे कि Indian audits and accounts department में क्या conditions of service होगी और CAG बताएंगे कि administrative power वहाँ पे क्या होगे फिर president जो है उसके हिसाब से rule बनाके चीजों को बाहर public में ला देंगे समझगे न याद रखिएगा Indian audits and account का जो services होता उसके कोई ministry के अंदर नहीं होता वो पूरे को CAG अकेले head करते हैं ताकि independent रहा है और यह एक बहुत बड़ी चीज होती there is no minister उसमें कैसे कैसे चीजें चलेंगे president rules बताएंगे लेकिन rule बनाने के लिए president CAG को ही इक constitution में लिखा हुआ है important last clause of this article the administrative expenses of the office of the CAG including all salary, allowance and pension payable to or in respect of person in that office shall be charged upon the consolidated fund of India तो जिन लोगों की polity weak है there are two kinds of salary in this constitution आई हो पार रहा हूँ इस पर मैं चेक कर ले रहा हूँ अरे हाँ दो सही लिख लो अरे विनोध और विनोध में क्या रखा है इतना उसका एक्जाम में चिंता मत करिए अब confirm कर लेजेगा विनोध है कि विनोध है अशे एक बार बढ़क है इससे फर्क नहीं पड़ता इतना अच्छा हम देख रहे थे क्या एक होता है आपकी salary charged on the consolidated fund of India और एक होता normal salary charged में क्या है charged on consolidated fund of India पे हम लोग voting नहीं करेंगे annual budget आता है budget में सारे खर्चे बताए जाते है तो उसमें ये भी तो बताए जाता है कि ये constitutional post CAG को कितना पैसा जाएगा उनके department के लोगों को कितना पैसा जाएगा तो budget पे वोटिंग होती है financial statement पे वोटिंग होती है तब जाके budget बनता है अगर उस वोटिंग के time पे हम CAG की salary की भी वोटिंग करा दें तो वो घलत हो जाएगा क्योंकि CAG की salary charged on the consolidated fund of India that means कि इसको अलग से रखा जाता है और फिर पास करा दिया जाता है इसका एक separate account बनाया जाता है और उसको पास करा दिया जाता है इसी जिसको charged on the consolidated fund of India बोलते है और जो mostly अपकी important constitutional post है उनकी independence maintain करने के लिए budget के time पे उस पे हम लोग voting नहीं कराते है कि उसको पैसा देना है कि नहीं देना है ला बना क्या fix कर लिजे कितना देना है उसके बाद उस पे voting नहीं होगी budget के time पे कोई कटावती नहीं होगी तो यह याद रखना है कि CAG का भी जो है expense बगर है charged on the consolidated fund of India the administrative expense भी इसमें included है यह आपके article 148 तक होगे ठहना now 149 में हम लोग जो हैं कि duties and power of the CAG देखेंगे the comptroller and auditor general shall perform such duties and exercises and power in relation to accounts of the union and the state देख रहे है union का भी account देखते है union government का साथी साथ state government का भी देखते है और कोई इसके लाबा और भी body हो सकती authority हो सकती है अगर parliament by law उनको prescribe करे and until that provision is made shall perform such duties and exercise as such power in relation to accounts of the union of the state as were conferred on exercisable by the auditor general of India immediately before the commencement of the constitution बस ये कह रहे है कि CAG की power क्या होगी तो घुमा फिरा की इतना मिला जो लगी जो सारी बाते हैं उसके last में ये कह रहे है कि जब तक parliament नहीं बताती कि क्या क्या power होँगी तब तक CAG की power वही होँगी जो commencement of the constitution के पहले auditor general of India की थी dominion था dominion of India थोड़े time के लिए इंडिया ने थोड़े time के लिए dominion status चूज किया था उस time पे जो auditor general के power थे वही CAG के power होँगे जब तक parliament कोई और ला बना के बताने देखी क्या क्या power होँगे ठीक है तो CAG के अचा पहले auditor general होता था वही post of CAG है before independence AG बोग देते हैं तो यह याद रखना है चलिए अब जो है हम CAG के duties and powers को detail में देख रहे है तो इसके लिए कहाँ पे हमने parliament ने क्या law बना है वही DPC act बना है 1971 का तो यहाँ पे उनकी age बगर सब कुछ दी हुई है अब भुचो है हम लोग functions देखते है functions में सबसे पहला तो यह है कि CAG mainly किस चीज को audit करते है छे account mainly होते है government से related union government का consolidated fund of India सारे state government के consolidated fund of states उसके बाद आजाएगा public account of India उसी तरह आजाएगा state governments का public account of states तो इस तरह 6 तरह के तो यह account होगा government वाले उसके लाबा PSU Corporation का भी topic आएगा उसको आगे देखेंगे तो he audits expenditure from the consolidated fund of India consolidated fund of states public account of India, public account of states contingency fund of India and contingency fund of states तो यह पक्का आपको याद रखना है so many people might be confused what is consolidated fund of India यह सरकार का कोश है, treasury है जो पैसा mainly आता है, यही प्यांता है इसके लाबा जो थोड़ा बहुत बच जाता है small saving वगर का वो public account में जाता है तो कहां से पैसा आता है इसमें government जो tax collect करती है वो CFI में जाता है consolidated fund of India में government ने कहीं से loan वगरे लिया है RBI जो mainly कई बार अपने news में सुनवागा wage and means allowance जो RBI देती है कई बार government को wage and means advances यह पैसा भी यही जाता है government ने किसी को loan दिया था recovery होई है तो वो पैसा यही पे जाएगा और similarly RBI treasury bill के हिसाब से जो government को transfer करती है यह सारा पैसा जो है consolidated fund of India में होता है what about public account public account में जैसे सरकारी officer बगर का जो provident fund है post office saving scheme है इसके अलावा भी कई और सारे small saving certificates बगरा जो होते है वो public account में जाते हैं इसके लिए constitution में article है आप चिंता मत करिए so उसमें यही लिखा हुआ है कि all that money which is not included in CFI is recovered and collected in public account of India खास difference यही आपको याद रखना है कि जब आपको consolidated fund of India से expenditure करना है government को तो parliament की approval चाहिए होती है इसी time पे budget बनाना परता है इसी के लिए क्योंकि parliament की approval चाहिए CFI से पैसे निकाने करी है एकदम आप charge निकाले या normal निकाले लेकिन आपको approval चाहिए तो consolidated fund of India से अगर expenditure करना है तो parliamentary approval चाहिए लेकिन अगर आपको public account of India से expenditure करना है तो parliamentary approval नहीं चाहिए इसको article इसका जब तक देखेंगे नहीं तब तक मज़ा आएगा नहीं तो हम लोग सबसे पहले है यहाँ पे article देखेंगे यह नीचे है एक मिनट Article No. 266 अभी ठीक है सा? हाँ ठीक 266 Consolidated Fund and Public Account of India subject to the provision of the article 267 जब आपको नहीं देखना अभी and to the provision of the chapter with this respect to assignment of the whole or part of the net proceeds of the certain taxes and duties to a state all revenues received by the government of India all loans raised by the government of India by the issue of Treasury Bill loans और wage और means advances जो अभी अभी थोड़ी दर पहले बोल के पढ़ाया लग से means advances and all monies money का plural money चलता है मनी रिचीब बाइट गवर्मेट in repayment of loans shall form one consolidated fund of India क्यों consolidated है? अलग अलग जगा पे पैसा है अलग अलग तरीके से आया हुआ है उसी के पूरे compilation को जब एक बार understand करेंगे holistically एक जगा रखा हुआ नहीं है कि मोदी जी के office के पीछे जो CFI के पैसे गड़े हुआ है अलग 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 बैंक में अलग अलग जगा पे है उसी को जब आप consolidate करोगे तो वही जब पूरा account बनता है वो consolidated fund of India होता है so the consolidated fund of India and all revenues received by the government of a state all loans raised by the government अच्छा उसी के नीचे जब consolidated fund of a state क्या होगा तो similarly जैसे consolidated fund of India है उसी तरह से consolidated fund of a state है इसी आर्टिकल 266 की clause no.2 में चले जाएए तो आपको वाँ पे public account of India मिल जाएगा all money, all other public monies other आगे है ना इन्होंने भी shortcut में निकाला है बोला कि जो वहाँ पे नहीं है other वाला वो public account में है तो आप चिंता न करें कौन सा पैसा है other public monies received by or on behalf of the government of India or the government of a state shall be credited to the public account of India or the public account of the state as the case में भी state government collect करेगी other money तो public account of state में जाएगा union में जाएगा ठीक या इंडिया में जाएगा nice last वाला जो है देखिए यहां पे third clause no money is out of the consolidated fund of India or the consolidated fund of state shall be appropriated except in accordance with the law that means law बनाने की बात हो रही है मतलब कि parliamentary approval की बात हो रही है yes public account of India sorry consolidated fund of India consolidated fund of state से जब भी आप ऐसे निकालेंगे तो आपको legislature की approval की जरूरत है अगर आप state में है तो state की legislative assembly से पास कराई है और अगर आप union level पे निकाल रहे है तो आप parliament से अप्रूब करवाई है with law and for the purpose in the manner provided in the constitution हो गया and the last 267 में अलग से dedicated है contingency fund के लिए parliament may by law established now see can you see the difference 266 में क्या लिखा था subject to the provision and to philandrekaan जो भी है with respect to assignment or whole partners all revenues 266 में सीधे सीधे बोला है कि आपका consolidated fund of India और public account वाला ये आपकी दो account होंगे right लेकिन contingency fund के लिए ये नहीं बोला है कि by default constitution create कर रहा contingency fund के लिए बस आपको इतना लिखा है कि parliament may by law establish a contingency fund in the nature of an impressed to be entitled contingency fund of India बोला कि नाम दे दे रहा है हम आपको contingency fund of India बनाना है कि नहीं बनाना है आपकी मर्जी है आप देख लेना ठीक छोड़ दिया क्यों क्यों कि नींद आ रहे थे लिए contingency fund of India into which shall be paid from time to time थोड़ा मोड़ा पैसा जैसे contingency fund क्या होता आकस्मिक पैसा घर में कई बार कहुते हैं आप देखते हैं कि पैसे कभी-कभी खतम हो जाते हैं तो ममी हमेशा कहती है कि हमारे पास तो कुछ पैसा नहीं है कुछ पैसा नहीं है लेकिन जैसे कमी हो जाएगी तो उधर से जो है पीछे से जो है गोदरेज की अलमारी के पीछे से निकलेगा यह रहा cash this is contingency fund of India ममी ने अलग से पैसे नहीं खमाए अगर मेरी ममी दिवाद करें तो वो तो housewife है housemaker लेकिन पापा के ही जो है पैसे थोड़े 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 बचा के जमा कर लिए अब जरूरत पे वो जो है निकालती है ऐसे नहीं दिखाती है वो हो गया contingency fund of India तो इसका कोई रूल नहीं है time to time उसमें गुल्लक की तरह पैसे डालती है जरूरत पड़े तो जहसको चकना चूर करके जो अपने अर्मानों को भी चकना चूर कर लीजिए और सारे पैसे खर्च कर लीजिए may be determined by such law as the state fund may be placed at the disposal of the president के पास होता है president निकाल सकते हैं और उससे advance जब जरूरत पड़ती है तो निकाला जाता है कोई unforeseen expenditure है उसके लिए पैसा खर्च करने के बाद authorization of such expenditure by parliament by law समझ गए इस बात को पहले पैसा उड़ा लीजिए बाद में approval ले लीजिए क्योंकि आकस्मिक हालत हो गई थी सोचा नहीं गया था कि यह खर्चा जाएगा इसी को contingency fund of India बोलते है यह सारे article में आपको पढ़ा दिए भया ठीक है उसी तरह legislature of the state may by law established contingency fund of the state तो सब लोग बनाई बैटे हैं मौका मिलता तो छोड़ता कहां है कोई बोला है कि अपने legislature से बना के कुछ बनाने fund बनाने के नाम पर तो लोग executive resolution से fund बना देना parliament की बात कर रहे है चलिया यह हो गया और हम अटके थे यहां पर functions में हाँ अब हम लोग functions पढ़ेंगे पहला function all expenditure मैं इसको language change करके बोलो जो लिखा वसको नहीं audit of all the expenditure from the consolidated fund of India and consolidated fund of state ठीक उसी तरह audit of all expenditure from public account of India and public account of state ठीक and similarly audit of expenditure from the contingency fund of India and contingency fund of the multiple states ठीक पहला तो यह फंक्शन हो गया at the same time ASI union territory जिसकी legislative assembly हा वहां पे भी public account consolidated fund or contingency fund का audit किया जाएगा that means कि पुडुचेरी दिल्ली का यह भी इंक्लूड़ेट है legislative assembly having union territory भी इंक्लूड़ेट है कई activities चलती रहते है खर चलता रहते है उन सारे department की भी audit करता है कौन CAG to audit the receipts of the union and states to satisfy himself that rules and procedure in this behalf have been resigned to serve as an effective check on proper assessment and collection of the revenue तो finally यह भी देखना है कि rule regulation appropriate है की नहीं है यह सारी चीजों का assessment करने का rule यह फिर collection of revenue का rule यह सारी चीजों पर नजर भी CAG रखता है mainly जो first function आपने सुना वह बहत important है बाकी सारे चीजे रूल regulation से related है last audit of government stocks and stores तो government का आपको पता ही है government का भी कुछ inventory होता है उन सारी चीजों का audit करना भी काम किसका है CAG का यह हो गए government के account के audit railway क्या है railway completely ministry है rail ministry है लेकिन railway का business भी है तो railway का audit कौन करेगा by default अगर government का department ministry ही public sector enterprise या government company बन बैठा है अगर ऐसा case है तो by default CAG audit करेगा अब उसके अलावा अगर department सीधा company नहीं बनी है railway बहुत अलगसा case है railway में जब आप job करते हैं तो आप PSU में नहीं माने जाते हैं आप जो सीधे सीधे भारत सरकार के job करने वाले माने जाते हैं उस तरह के post बने हैं वहाँ पे तो railway बगर जैसे जो चीज आ गए तो वहाँ पर याद रखेगा कि सीधे सीधे आपकी CAG audit करेगी और कोई audit नहीं करेगा now apart from that two conditions arise PSU के लिए एक होते हैं Corporation Life Insurance Corporation of India और दूसरा होता है Company अगर Corporation है तो याद रखेगा Corporation की condition क्या होती Corporation हमें इसा लॉसे बनता that means कि Parliament में कोई law pass हुआ था LIC बना चाहिए कि इसी चीज को बनाए तो Statutory Corporation बोल सकते हैं आपको क्योंकि statute में बना है और 100% Government owned होते हैं What about Company Government की कई सारी companies भी है bail bail लेके पता नहीं दिक्कत नहीं लेकिन कम भी जा सकता है Government बार बार उसको जो है अब देखते हैं आशकल Government जो अपना share बेचती रहती है कि ले लो ले लो पैसा आएगा बड़ी खुशी से बेच भी रहे हैं उसके लिए जो है डीपम करके जो है Department बना दिया अब बात कर रहे हैं बेचने के लिए जो हंडेट तो उसको 51 कर देंगे तो कंपनी में कम से कम 51 परसेंट का स्टेक होना चाहिए लेकिन अगर अब चलिए पहले का कैसे होता है वह देख लेते हैं उसके बाद कंपनी पर चलेंगे अच्छा बाइद बड़े कंटिंजेंशी फंड बनाने के लिए बोला था नहीं कि एक ला से बना सकते हैं तो या एक बाद फिर से चेक कर लो चीज है भाद है कि अधिक इस फार्म औप मिनिस्ट्री एंड डिपार्टमेंट फर एजमपल रेलवे तो कमपलेटली सीजी करेगा ठीक है सीजी करेगा रेलवे मिनिस्ट्री का जैसे होता से रेलवे कंपनी का पूरा जो खर्चा वर्चा उसका ऑर्डिट सीजी करेगा अधर्वाइज ज्यू इस लौस से वो कॉर्पोरेशन बना था जैसे बोला नहीं तीन तरह की condition बनती है, उन different laws के कारण जिसके अंदर corporation बने होता है, most of the corporations are completely audited by CAG, most of the, इतने सारे corporation होंगे जो लॉसे बने होंगे न, mostly उनको CAG ही fully audit करता है, कुछ corporation को CAG partially audit करता है, एक limit तक, बाकि private जो है उसके साथ involve की जाती है, party है third party, अच्छा, कुछ ऐसे हैं, जिनमें CAG को audit से बाहर रखा गया, exclude, कि CAG cannot audit, and this one only you have to remember, लेश्विकान में सब के तीनों के example देके confuse किया है, RBI, SBI, FCI, LIC, ठीक है, ये सारे में, Reserve Bank of India, State Bank of India, Food Corporation of India, और Life Insurance Corporation of India, ये सारे जो यहां पे बन रहे है entity, चार, इसमें CAG audit नहीं करती है, इनके पीछे जो law है, उसमें mention किया हुआ है, कि CAG will not audit, टेक, इसलिए, ओके, what about the companies, जहां पे government का minimum 51% अस्टेक होना था, companies are audited by chartered accounted, जो आप लोग जो टेलिग्राम पे देखते हो, CA, फ्लान, CA, डेकान, वो हमारे दोस्त लोग जाते हैं, और company का audit करते हैं, companies are audited by CA, just like the other company, जारे, भईया, सरकारी company है, तो क्या हुआ, private company का भी वही रूल चलेगा, सरकारी का भी वही रूल चलेगा, differentiate क्यों करना, नहीं, तो competitiveness कैसे आएगा, जब आप हर चीज में government है, गुसा दोगे, तो इसलिए, जो आपकी private, जो company है, government की, वहां पे audit जो है, आपकी CA करते है, chartered account करते है, but, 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 those CA's are nominated by the central government, एरे गरे को तो नहीं डाल देंगे, government की company का audit करना है, कुछ गलत report बना दी तो, and central government nominates those CA's only on the advice of CAG, क्याद रहे गा है, companies of the government are audited by the CA, and those CA's are nominated by the government, and government nominates those CA's only on the advice of the CAG, importance यह है, इतना ही नहीं है, जब यह CA, जिन लोगों को काम दिया गया था, government की company को audit करने का, अगर चाहे CAG, तो उनकी audit के report को audit कर सकती है, this is known as supplementary audit, कि तुमने रिपोर्ट बना दी, हम अब तुमारे रिपोर्ट का पढ़ लेंगे, तुमने रिपोर्ट का पढ़ लेंगे, तुमने सही किया गे नहीं सर Similarly, एक और चीज जाननी है last में, कि ये तो normal audit है, बट periodically government अपनी कई companies का appraisal करवाती रहती है, annually, 4-5 साल में ऐसे करके, periodic comprehensive जो appraisal होता है government की company का, उसमें हम government की company का performance को audit करते हैं, वो जब performance की audit की जाती है, उसके लिए CAG के अंदर audit boards बने हुए हैं, वो ही ये काम करते हैं, तो वो CAG करता है, और CAG के अंदर उसके लिए audit boards बने हुए, एक board है, दो company को देख रहा है, दूसरा board है, तीन company को देख रहा है, ऐसे करके, समझ गे रहा, ओके, next work ये है CAG का, कुछ आर्टिकल तो नहीं छोट रहा, देख ले रहा है, एक बार, चलि पहले मैं आपको आर्टिकल 150 पढ़ा देता हूँ, उसके बाद निक्स चीच पढ़ा रहा हूँ, 150, form of accounts of the union and of the states, the accounts of the union and the states shall be kept in such form as the president may, on the advice of the CAG prescribed, you are getting this point, अब मैंने ये जो लेक्चर बना रहा हूँ, इसमें मैंने एक form set किया है, कि मैं इसमें अपना camera से जो अपनी image दिखाऊंगा, video दिखाऊंगा, उपर जो है myS corridor का logo लगाऊंगा, voice के लिए मैं mic use करूँगा, camera यहां रखूँगा, और मैं screen पर ये चीज़ दिखाऊंगा, त उसका structure है, उसी तरह audit का जो report होता है, कुछ भी audit होता है, तो finally, या maintenance of record होता है, कि हमें कितना कितना revenue आ रहा है, उसको maintain करने का भी तो तरीका होगा, क्योंकि finally किसी को audit करना है, तो उसका convenience भी देखना पड़ेगा, कि चीज़े maintain कैसी की जाए, इसी लिए, article 150 ये बोलता है, क जब आपका account maintain होगा, किसका, union government का, या state government का, तो कैसे maintain होगा, ये president determine करेंगे, that means कि government of India determine करेंगे, लेकिन only on the recommendation of CAG, बहुत असान, logical है, finally CAG को evaluate करनी है, चीजे बात में जब खर्च हो जाएगा, तो जो account maintain करना है, अगर CAG पहले से ही बता दे कि आप ऐसे maintain करिये, ताकि last में जो है, उसका study करें, हम लोग तो हमें आसानी होगी, तो कोई लिख जो है, उसमें फार्सी में लिख दे, पर्षियन में लिख दे, और CAG जो है अपना सेर्फ का बात है, पर्षियन में लिख दिया, खर्चा कितना लिख दिया, एक के जगह पर इसे घुमा के लिखा, स्टेट की जो अकाउंट का मेंटेनेंस होता है तो वो किस तरीके से होगा ये प्रेशिडेंट डिटर्माइन करते हैं on the basis of recommendation of the CAG. Now, did you notice the very interesting thing? A state government कैसे account maintain करेगी ये भी प्रेशिडेंट है determined कर रहा है. This goes against federal structure? Yes. And based on the CAG recommendations. देख रहा है, President में both union and state के लिए. और finally जब audit की report आती है तो आपको पता है न? CAG उस चीज को जो audit की report को कहां डालता है? President के पास भेजता है. और President कहां करते हैं? उसको पेश लोग सबाराज सबा में करते हैं. और अगर state government का है तो कहां जाता है? audit का report? Governor को जाता है. Governor उसको कहां पेश करते हैं? Legislature of the state में करते हैं. अगर legislative assembly है, तो खाले legislative assembly में जाएगा. दोनों है, तो दोनों में जाएगा. Council में भी जाएगा. उसके बाद साब उसको देखके तालिया में जाते हैं. बहुत अच्छा बात. इस बात से खुश हो के CAG को Public Account Committee का Friend Philosopher का आजाता है. Handholder, Guide. बताओ हमें क्या खर्चा हुआ. दिखाओ हमें ताकि हमें समझे. क्योंकि Parliamentarian को तो कुछ समझ में आ नहीं रहा. लेकिन CAG तो में ली जो हता है. आई-एस ओफिसर होता है. इतना बड़ा कैडर हुथने सारे ओफिसर. तो वह समझाएगा. देखो, खर्चा कम हुआ कि जादा हुआ. तो इसलिए CAG को Friend Philosopher Guide of the Public Account Committee का आजा. हाँ, ये भी हो गया. चले, नीचे और फंक्शन के नीचे है. कम्पनी वाला भी हो गया. So, उसी आर्टिकल को मैंने 150 को यहाँ पर लिख दिया. Form in which government accounts are kept is decided by the government. क्यों? President is government is same. कहीं पर कोई governor लिखे तो आप समझे कि वो आपके cabinet की बात हो रहे, state की. और कहीं पर कोई president लिखे तो आप समझे कि cabinet की बात हो रहे, union government की. But only after advice from the CAG. Both union and state forms are determined by the president only. Remember that. लिखा हुए article में. Okay. Form of account हो गया, audit report हो गया. Finally, एक article interesting है. मैंने यहापे डाला है, 279. आपको पता है कि GST हो, चाहे, revenue हो, कुछ भी हो. Last में central government उसको devolve करती है states के लिए. अच्छा कल को माल लेजे कि central government बहिमानी कर ले. और finally, net collection क्या होता है? Central government ने बोला, कि मैंने जो है, total पैसे कितने कमाए? पचास रुपे हैं, रुपेज 50. इसमें से state को जाना था 25. लेकिन अब इसमें central government कह रही है कि, लेकिन collection तो मैंने किया था ना? तो collection में में मेरे already 25 खर्च हो गया. अब मैं तुम्हें कुछ न दूँँगा, हमारा तो खर्च हो गया. Getting this point. तो हमें ये भी याद रखना पड़ेगा, कि net proceed का मतलब क्यों आता? Net proceed का मतलब होता है, कि जितना आपने कमाया, उसमें से कमाने में जो खर्च लगा, वो हटा दीजिए, वो net proceed है. 50 रुपे आपने कमाये, लेकिन वो कमायने के लिए, आपने इतने सारी income tax rate मारे थे, जाजा के हर जगह पे. खर्च तो आया होगा, पेट्रोल का डिजल का, तो वो भी तो ध्यान रखना है. कहीं-कहीं तो money counting की machine लगानी पड़ रही है, दिन बर बैठना पड़ रही है, तो salary देनी पड़ रही है, यह ऐसे करकर के आपने टैक्स कमाया है, तो उसका जो खर्च बताना पड़ेगा ना, जब वो tax collection का खर्च आप overall revenue में से घटा देते हैं, that is known as net proceed, बट यहाँ पर बैमानी हो सकते कि नहीं हो सकते हैं, सिंटल गर्मेंट कर सकता हैं कि हमारा बहुत खर्च आया, हमारा बहुत खर्च आया, कुछ बचा ही नहीं है, that is why net proceed पे certificate जो बनता है, कि सही है कि गलत है, यह सिए जी करता है, constitutional body, powerful body, यह article 279 में लिखा हुआ, calculation of net proceeds, in the foregoing provision of this chapter, net proceed means, any tax or duty the proceeds thereof, reduced by the cost of collection, reduced by the cost of collection, मतलब कि 10 रुपे कमा हैं, उसमें से 3 रुपे जो cost of collection था, तो total 7 हो गया, यह उदा net proceed, and for the purpose of this provision, the net proceed, इकट गया किया, रुकिये, एक सक्ड, 279, picture लिए रखाना, crop next page में आगया होगा, for the purpose of the proceeds of any tax or duty, or any part or tax of duty, is attributable, certified by the CAG, whose certificate shall be final, तो इसके आगे, यह लिखा होगा है, इसमें जो finally certification आती है, कि net proceed कितना है, that certification is by CAG, and that certification is final, उसके आगे सुनवाई नहीं होती, got this point, तो CAG का इतना सारा role है, net proceeds to be shared between union and states, that is certified by the CAG, also CAG जो है, finance commission को भी help करता है, कि finally आप जब devolution वगरा करेंगे, तो state government किसी का finance कैसा कैसा चल रहा है, चाहिए 14th finance commission हो, या 15th finance commission हो, उसको भी थोड़ी बहुत help CAG करता है, कि इस state government को इतना देना चाहिए, इतना नहीं देना चाहिए, ना allocation वगरा, अब main जो आपके मन में question था, कि जो मैंने बुला था कि amendment आपको एक बाद में बताऊंगा, 1971 वाले law में जो amendment हो ता 1976 में उसका discussion करने जा रहे, और क्यों amendment किया था ये बताने जा रहे, देख लें एक बार, सब लोग खुश है, ठीक, अब मज़ेदार बात है, कि we are going to amend this law, जिसमें कि CAG के सारे function लिके होएते है, क्यों amend करेंगे ये बताऊंगा, और उसके बाद क्या situation है ये बताऊंगा, थोड़ा सा conceptual जीज़ है, ध्यान से सुनिएगा, स्वैम मत करिएगा, तिल 1976, 1976, with respect to a state's event, तिल नाउ, CAG used to maintain accounts for India, कन्फ्यूज हो जाएंगे आप इसको सुनके, देखिए, पहले क्या था, 1976 तक ये system था, कि state government का जो account है, वो audit तो करी रही थी CAG, उस account का maintenance भी CAG कर रही थी, समझ रहें आप, जो cashier है, वही audit भी कर रहा, account का form maintain करना अलग बात है, account में पैसे जो आ रहें, उसको भी maintain कर रही थी CAG 1976 तक, और similarly वो state government के level भी कर रही थी, कि जो maintenance होगा account का, और जो audit होगा, दोनों CAG के पास पढ़ा हुआ था, what do you think, this is right or wrong, checks and balance कहा गया भाई, जो maintain कर रहा हुआ, evaluate कर रहा बाद में, यह पर भी हम ही लिखें, evaluation भी हम ही कर रहें, तब तो हम full marks देंगे खुद को, तो यह problem को देखते हुए, इस law में 1976 में amendment किया गया, लेकिन वहाँ पर भी interesting मज़िदार बात यह है, कि amendment करके, लेकिन यह हमने किया union government के लिए, तो that means कि अब union government के level पे 1976 के amendment के बाद, CAG account maintain नहीं करता, audit करता, बट state government पे कहाँ गूमती सरकार law बना के, तो state government को बोला कि यह state government, president से permission ले लिजिए, और आप भी चाहे तो separate कर दीजिए, यह state government के लोग इतने आलसी हैं, हम एक कुछ महनत नहीं करनी, आप चुपचाप रहने तो, एक गोवा एक single state है, जिसने बोला कि नहीं, हम separate करेंगे, तो president से permission मांगी, president permission दे दी, तो गोवा में CAG government के account का only audit करता, बाकि सारे state में CAG government के account को maintain भी करता, audit भी करता, और central government के level पे CAG, just like Goa account का बस audit करता है, maintain नहीं करता तो नहीं, very interesting question, who maintains that, for that, government amended this 1976 law, sorry, 1971 law in 1976, and with respect to states, even till now CAG used to maintain accounts, यही मैंने लिखा है, कि अभी भी state में वही condition है, गोवा को छोड़कि कि CAG maintain भी कर रहा है, और audit भी कर रहा है, जो कि बशरते गलत बात है, बट चल रहा है, union level पर हमने यह problem हटा, यह separate कर दिया, अब account maintain कौन करेगा, तो उसके लिए नहीं भाली होगी न, नया service create क्या, railway वाल आये हैं, लोग UPC का seat बढ़ गया, बहुत सारा सब के party हो गई है, तो उस ताइन पर भी यही बाता, department के अंदर चीज़ें हो रही है, वो अपना account खुद maintain करी है, हम CAG के लोग आएंगे, उसको audit कर देंगे, एक बात यह, इस चीज़ को बोला गया, departmentalization of accounts, यह आपको लक्षमी कांत में भी term मिल जाएगा, क्या, accounts का departmentalization, CAG का सिर पे बोज कम कर दिया गया, अलग-अलग ministry, अपने-अपने department के थूँ, अपना account मेंटेंड कर लेंगी, checks and balance के लिए, CAG बात में उसको audit कर देगा, post-mortem, separate entity, very good method, but not happening in the states, except Goa, अचा, Goa by the way, एक single state भी है, जहाँ पर कि uniform civil code चल रहा है, हला कि वो completely uniform नहीं है, but it is considered as uniform civil code, departmentalization of accounts, so इसके लिए, new civil service create की गए, department के लोग कितने expert होंगे, कितना कर लेंगे, तो इसके लिए एक नई civil service create की गई, और 1976 में create की गई, Indian Civil Account Services, UPSC से recruitment होता जा सकते हैं, ICAS, Indian Civil Account Services, defense का अलग चलता, Indian Civil Account Service create की गई, इसी departmentalization of accounts के कारण, 1976 में, so this body will do the maintenance of account, and CAG जो पहले से थी, उसका काम आधा हो गया, और वो आप क्या करती है, audit करती है, but state level पर याद रखना, state level पर वही हो रहा है, so integration of all accounts of CGA, CGA क्या है आपको बता हूँ, CGA है, controller general of account, यही जो ICAS service बनी न, उसी टाइम पर controller general of account भी बने CGA, and he is the highest accounting authority of the government of India, वो accounting कर रहे हैं, auditing नहीं कर रहे है, auditing CAG करेगा न, ठीक, तो senior most ICAS यहाँ पर हैं, वो कहलाते है, controller general of accounts, not comptroller, controller general, right, Goa separated the accounting with auditing, other states did not do, यह जो DPC Act आई थी न, जो 1976 में amendment किया गा, तो उसी में बोलाए गा थी, कि अगर किसी यह state को मन है, कि वो separate करे, तो President से permission लेके कर सकता है, but only Goa agreed, now there are some issues, I will not be dealing with the issues, आपको समाज में आहीं गया होगा, कि CAG appointed by the President, based on the advice of the cabinet, appoint कर लेते हो, और CAG generally IAS काइडर से होता है, आपको नहीं लगता है, यह technical field है, नहीं technical था, तो आपने accounting के लिए, अलग से civil services क्यों बनाई, तो generally IAS से होना चाहिए था है, Indian Audit and Account Services से, Indian Audit and Account Services को generally, जो head करता हो CAG होता, और CAG जो होता हो क्या होता है, लोग है, different body देख लो, आप judiciary देख लो, वहाँ पर कई लोग multiple लोग है, CIC वगर में भी यही हाल है, but CAG एक single person body है, उसके वो head करता पूरे department को, but head करने से क्या होता, department में फिर भी जो है, personal जो हैं, बहुत ज़्यादा है, नहीं है Indian Accounts body, इनके पास task at 250 के accounting करने का, कर पाते हैं, साट के क्या सपस, इसमें और एक दो issues जोड़के, मैं आपको notes देदूँगा, इतना lecture काफी है आपके लिए, इसके बाहर के question नहीं आने वाले, एक भी main से अपरी में, और इसमें से जो information, जो issues है, या लश्मी कान्त का मालीजी की 2-4 point मुझे लगा की useful है कुछ, ऐसे तो कुछ है नहीं, तो मैं add करके notes आपको देदूँगा, मेरे channel का अभिनो सिंग official पे रात के 12 बजे के बाद लेकिन, थोड़ा add करना होगा, arrange करना हो, आप उसको download कर लिजेगा, उसके बाद आपको क्या करना है, लश्मी कान्त ओपेन नहीं करनी है, एक word भी वहां से नहीं पढ़ना है, बस ये करना काम हो जागा, तो ठीक है आप से मिलके अच्छा लगा, और साथ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, दियांग आए हैं सारे लोगा, थैंक यू सो मच, आपरीवन, टेक केर, बाई बाई, शेल,